नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सतीस और आपका बहुत बहुत स्वागत है को और नए वीडियो में फ्रिंट्स आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लक्षास्पिट प्रो एप से अपने स्मार्ट वाज को कैसे कनेक्ट कर सकते हैं और इसके साड़े फीचर को कैसे यूज कर सकते हैं जैसे आप इसमी कालिंग की फीचर को यूज करना चाहते हो या फिर अपना फोटो लगाना चाहते हो contact save करना चाहते हूं सब कुछ इस वीडियो में डेटेल में बताने वाला हूं तो वीडियो को लाश तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा मेरे पास यह है वाच 9 Ultra जो कि connect होता है लक्षा स्पीट प्रू एप से तो चलिए जानते हैं कि इसको कैसे connect करता है तो सबसे पहले बात करेंगे calling feature की ठीक है स्मार्ट वाच का नाम आपको यहाँ पर सो हो जाएगा वाच अड्यूर लिख के आएगा तो यहाँ पर आपको simply क्लिक कर लेना है और इसको पेर कर लेना है पेर करने के बाद आसानी से आप calling feature को यूज कर सकते हैं मैं आभी आपको दिखाऊंगा भी live यहाँ पर यहाँ प देखिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर 123 पर कॉल लग चुका है ठीक है फ्रेंट यहां से हम मैं फॉन को काड़ देता हूं और कुछ इस तरीके से आप कॉल कर सकते हैं ठीक है फ्रेंट तो calling feature को आप असानी से यूज कर सकते हैं आपको कोई problem नहीं है कि अगर आप यहाँ पर contact सेफ कर लेते हैं तो contact पे भी आप call कर पाएंगे ठीक है फ्रेंट आपको app से save करना पड़ेगा अब देखिए phonebook में कोई contact सो नहीं कर रहा है ठीक है तो चलिए इसको app से connect करते हैं तो app से connect करने के लिए friends आपको लक्षास्विट प्रो आप को play store से डाउनल कर सकते हैं इसको ठीक है तो मैंने यहाँ से डाउनलोड कर लिया है तो चलिए इसको open करते हैं open करेंगे friends सबसे पहले आपको पूछ लेगा यहाँ पर user protocol और यहाँ पर notification एलाउ करने के लिए यहाँ पर don't allow करने के लिए बोल रहा है तो यहाँ पर हम इसको don't allow कर देते हैं उसके बाद यहाँ पर user protocol पूछ रहा है तो आपको यहाँ पर एकड़ी कर देना है एकड़ी कर देने के बाद friends आपका जो एप है यहाँ पर open हो जाएगा यहाँ पर बोल रहा है location को allow करने के लिए तो यहाँ पर हम इसको allow कर देंगे उसके बाद देखिए आपकी today activities यहाँ पर show करेगी एप का home page यहाँ पर खुला हुआ है यहाँ पर 4 option आपको देखने के लिए मिल जाते हैं ठीक है connect करने के लिए friends आपको यहाँ पर आपको device पर click करना है और यहाँ पर आपको go bind पर click करना है यहाँ पर connect करने के बाद इन सारी features को आप use कर सकते हैं जो कि मैं आपक पर click करेंगे friends यहाँ पर बोल रहा है नियरवाई device को allow करने के लिए तो allow कर दीचेगा उसके बाद location को on करने के लिए बोल रहा है हमने सिर्फ allow किया था तो okay पर click करेंगे और यहाँ से on कर लेंगे location को उसके बाद आपको back चले जाना है back जाने के बाद फिर से आपको हो जाएगा यहाँ पर अब देखिए स्केन में हमारा स्मार्ट वाच आ गया है तो simply हमको इस पर click करना है connect करने के लिए click करते हैं friends यहाँ पर try to connect होगा और यह connect हो जाएगा आसानी से आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी यहाँ पर देखिए complete complete लिख के आएगा और यह connect हो ठीक है friends यहाँ पर time setting भी अपने आप इसकी हो जाएगी user profile setting भी हो जाएगी तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है अब देखिए हमारा स्मार्ट वाच है वह यहाँ पर connect हो चुका है तो इसकी time भी अपने आप यहाँ पर सही हो जाती है और यहाँ पर मैंने photo भी लग स्मार्ट वाच होता तो यहाँ पर हमको 12 horse में करने का option मिल जाता है लेकिन मैंने check किया कहीं भी यहाँ पर 12 horse में time करने का option नहीं मिलता है तो यह problem आपको इसमें देखने के लिए मिलती है अगर लक्षा speed pro apps अगर आपका smartwatch connect होता है तो ठीक है अब देखिए यहाँ पर connect हो है तो time भी सही हो गई है लेकिन 24 horse में सो कर रही है अब यहाँ पर साड़े features को आप use कर सकते हैं तो important feature मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले यहाँ पर rise to world का feature आपको जो है important मिल जाता है यहाँ यह होता है friends keys को on कर लीजेगा तो आपको यहाँ पर जब light बूच जाएगी तो आपको जराने की जरुवत नहीं पड़ेगी जैसे हाथ को उपर कीजेगा तो यहाँ पर light अपने आप आ जाएगी ठीक है कुछ इस तरीके से कीजेगा हाथ को उपर तो rise to world का feature आपको यह मिल जाता है उसके बाद यहाँ पर contact save करने का feature आपको मिल जाता है frequent content पर click करना ह इसके बाद यहाँ पर आपको click करना है allow कर दीजेगा contact को उसके बाद contact list खूल जाएगी यहाँ पर click कर लिजेगा एक एक करके आप यहाँ से number save कर सकता है आपको कोई problem नहीं आएगी देखिए यहाँ पर नंबर save हो चुका है तो number जो save हो चुका है यहाँ पर भी show करेगा आ आपको कोई दिखकत नहीं आएगी देखिए मैंने अपना photo भी लगा जाया है यहाँ पर आप यहाँ पर आप चेंग कर सकते हैं अपना photo लगा सकते हैं यहाँ थोड़ा net slow है तो यह करके यहाँ पर वाल पेपर जो है वो खुल रहा है friends आप देख सकते हैं यहाँ तो से क्लिक करेंगे और लोडिंग लेगा लोडिंग लेने के बाद friends यहाँ पर हमको got it का option मिल जाएगा got it का option नहीं आया है friends तो फिर से एक बार हम यहाँ पर click करेंगे देखिए यहाँ पर got it का option आ गया है यहाँ पर click करते ही यही वाल पेपर हमारे smart watch में लगने लग यहाँ पर custom dial पर आपको आना है यहाँ पर आगे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद custom dial में जितने भी wallpaper है friends यहाँ पर सो हो जाएंगे एक एक करके अब खूल रहा है यहाँ तो आप इसमें से कोई सा भी एक select कर लिजएगा तो यहाँ पी यह सो हुआ है तो हम इसी पर click करते है ठीक है और इसको यहां से select कर लेते हैं select करने के बाद friends देखिए जो wallpaper है यहां पे so हो गया है अब देखिए इसी wallpaper को अगर आप लगाना चाहते हैं तो यहां पे install पे click करेंगे यही wallpaper लग जाएगा लेकिन हमको यहां पे अपना photo लगाना है ठीक है तो हम लोगों को यहां पे select टीमेस पे click करना है click करने के बाद photo वीडियो को allow कर दीजेगा allow कर देने के बाद आपकी जो gallery यहां पे खुल जाएगी अब gallery में से आप कोई सावी photo जो आपको पसंद है आप लगाना चाहते हैं select कर सकते हैं ठीक है friends तो मैं यहां से एक photo select कर लेता हूँ जो मेरे को लगाना है photo पर simply हम click करेंगे photo बड़े size में यहां पर खुल के आ जाएगी ठीक है अब इसको आप छोटा बारा यहां से कर सकते हैं उसके बाद आपको छोटा बारा कर लेने के बाद यहां पर साही पर टिक कर देना है टिक कर देने के बाद photo यहां पर सो हो जाएगी अब देखिए time आप यह अब work करने लग गया है देखिए friends को चीज तरीके से आप इसको upper right, upper left, lower left आप कर सकते हैं अपने इससे आप से इसको set कर सकते हैं ठीक है तो मैं इसको यहां पर रखने वाला हूँ उसके बाद आपको क्या करना है install पर यहां पर simply click कर देना है click करने के बाद फिर से एक बार आपको यहां पर install पर click करना है तो आपको यहां पर got it का option आजाएगा ठीक है friends तो आपको simply got it पर click करना है और आपका यहां पर photo जो है लगने लग जाएगा dial installation यहां पर शूरू हो गई है यहां पर देखिए percentage चल रहा है जब तक यह चल रहा ह बटम आप मत दबाईएगा कोई भी नहीं तो कट जाएगा आपको प्रोब्लम आ सकती है यहाँ पर जैसे यह 100% होगा तो हमारा फोटो हमारे स्मार्ट वाच में सू करने लग जाएगा तो देखिए फ्रेंट्स यह complete होने वाला है जैसे यह 100% होगा तो यहाँ पर हमको successfully लिख किया जाएगा अपडेट successfully और यहाँ भी एक बार हमारा स्मार्ट वाच बंदो के चालो हुआ है और देखिए फोटो कुछ इस तरीकी से यहाँ पर सो कर रहा है तो आप भी अपना फो पसंद मिल जाता है तो उमीद है आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like कीजिए का चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं फ्रेंट्स मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए आपका आप बहुत बहुत धन्यवाद